Basic to advance English grammar series का ये पार्ट है। गाइस आज है डे 1। आज जो आप सीखने वाले हैं वो है Tense. Tense बोले तो काल। english बोलने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरत हमें Tense की पड़ती है। अगर आप मेरी ये वीडियो देखने के बाद भी Tense का यूज़ अपनी डे टू डे कॉन्वर्सेशन में नहीं करते हैं तो ये वीडियो अभी ही छोड़ सकते हैं, क्योंकि सीखने का कोई मतलब नहीं है जब आप इसका यूज़ ही नहीं करते। ये वीडियो उन स्टूडेंट के लिए है जो इस चीज़ को अप्लाई करते हैं। तो गाइस Tense का मतलब होता है काल। Tense के 3 पार्ट्स होते हैं, वर्तमान काल, भूतकाल, भविष्यकाल। वर्तमान काल मतलब जो अभी चल रहा है, भूतकाल यानी कि जो बीत चुका है, भविष्यकाल यानी कि जो आने वाला है। वर्तमान काल को हम प्रेजेंट टेंस कहते हैं, भूतकाल को हम पास्ट टेंस कहते हैं और भविष्यकाल को हम फ्यूचर टेंस कहते हैं। अब तो हम ये जान गए कि Tense के 3 पार्ट्स होते हैं, present tense, past tense and future tense. लेकिन ये भी बात जानना ज़रूरी है कि ये जो 3 पार्ट्स होते हैं ना, इन 3 पार्ट्स का 4 टाइप्स होता है, सब में 4 4 टाइप्स होता है। Tense के जो 3 पार्ट्स होते हैं इनके 4 4 टाइप्स होते हैं, उन्हें भी हमें सीखने पड़ते हैं। तो चलिए एक एक करके हम सारे टाइप्स को सीखते हैं। अगर आप प्रेजेंट के 4 टाइप्स को सीख गए तो आप पास्ट और फ्यूचर को बहुत आसानी से समझ सकते हैं। तो 4 टाइप्स का पहला टाइप है इनडेफिनेट। इनडेफिनेट का मतलब क्या होता है? जिसमें कोई काम निश्चित ना होना, मतलब अनिश्चित होना। ऐसे वाक्य जिनका समय निर्धारित नहीं होता है। एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। मैं पढ़ता हूँ, मैं कब से पढ़ता हूँ, कब तक पढ़ूंगा पता नहीं। I study, इसे हम english में बनाते हैं I study, मैं पढ़ता हूँ, I study. मैं क्रिकेट खेलता हूँ, मैं कब से क्रिकेट खेलता हूँ, कब तक क्रिकेट खेलूंगा पता नहीं। I play cricket. तो इनडेफिनेट में वैसे सेंटेंसेस आते हैं जिनका समय निर्धारित नहीं होता है। कब से मैं खेल रहा हूँ नहीं पता है, कब तक मैं खेलूंगा नहीं पता है, अनिश्चित होता है, हमें जानकारी नहीं होती है कि वो कब से वो काम कर रहा है और कब तक वो काम करेगा। तो इनडेफिनेट समझ में आ गया। अब चलिए कॉन्टिन्यूअस को समझते हैं। कॉन्टिन्यूअस को हम हिंदी में बोलते हैं चलते रहना, जारी रहना, कोई काम कंटिन्यू रहना। कॉन्टिन्यूअस टेंस में भी ऐसे सेंटेंसेस आते हैं जो कब से शुरू हुआ, कब तक खत्म होगा उसका पता नहीं होता है, लेकिन हमें काम चल रहा है इतना मालूम है। जैसे मैं पढ़ रहा हूँ, मैं कब से पढ़ रहा हूँ, कब तक पढ़ूंगा ये पता नहीं है, लेकिन मैं पढ़ रहा हूँ, अभी मैं पढ़ रहा हूँ, कंटिन्यू मेरा पढ़ाई जारी है, ये हम लोगों को पता है। तो ऐसे सेंटेंस कॉन्टिन्यूअस सेंटेंसेस के कैटेगरी में आते हैं। I am studying मतलब मैं पढ़ रहा हूँ। मैं क्रिकेट खेल रहा हूँ, मैं कब से क्रिकेट खेल रहा हूँ, कब तक खेलूंगा पता नहीं। मैं अभी क्रिकेट खेल रहा हूँ, अभी क्रिकेट खेलने का काम जारी है। I am playing cricket.
तो कॉन्टिन्यूअस में हम लोगों ने क्या समझा, कोई काम कब से शुरू हुआ कब तक खत्म होगा वो पता नहीं, लेकिन कोई काम अभी चल रहा है इतना हमें पता होता है। अब बढ़ते हैं third number types, perfect tense. Perfect tense में वे सेंटेंस आते हैं जो कोई काम पूरा हो चुका है ये आपको पता रहता है। जैसे मैं पढ़ चुका हूँ, मतलब मेरा पढ़ने का काम जो है ना वो खत्म हो चुका है। तो जब आपके सेंटेंस में कोई काम खत्म हो चुका होगा तो वो जो सेंटेंस है ना वो परफेक्ट टेंस के कैटेगरी में आते हैं। मैं पढ़ चुका हूँ, I have studied, मतलब मैं अपना काम, पढ़ने का जो काम था ना वो खत्म कर चुका हूँ। राम क्रिकेट खेल चुका है, राम का जो क्रिकेट खेलने का काम जो जारी था वो खेल चुका है, खत्म हो चुका है। तो राम हैज प्लेड क्रिकेट, या हैज have verb का थर्ड फॉर्म क्यों यूज किए वो हम आगे सीखने वाले हैं। तो ये आपको समझ में आ गया। परफेक्ट टेंस में वे सेंटेंस आता है जो सेंटेंस में काम पूरा हो चुका रहता है वो परफेक्ट टेंस के कैटेगरी में आते हैं। अब आया परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस। ये चीज क्या होते हैं इसे थोड़ा ध्यान से समझना, कान खोलकर। परफेक्ट का क्या मतलब होता है, हम लोगों ने यहाँ परफेक्ट टेंस देखा। परफेक्ट टेंस का क्या मतलब हुआ, कोई काम पूरा हो चुका है। और कॉन्टिन्यूअस में हम लोगों ने क्या देखा, इसमें काम चल रहा है। परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में ऐसे सेंटेंसेस आएंगे जो काम हो चुका है और जारी भी है, मतलब कोई काम पूरा हो चुका है इसके बारे में भी पता है, और कोई काम जारी अभी चल रहा है, फ्यूचर में भी जारी होगा वो भी पता होता है। ठीक से बोलूँ तो कोई काम किसी समय में शुरू होकर प्रतिदिन अंततः पूर्ण होकर आने वाले समय में भी जारी रहेगा। जैसे मैं सुबह से पढ़ रहा हूँ, मतलब मेरा काम कब से शुरू हुआ, सुबह से, पास्ट से शुरू होकर अभी तक कंटिन्यू पढ़ने का चल रहा है। मैं सुबह से पढ़ रहा हूँ, अभी भी मेरा पढ़ने का काम जो है जारी है, मतलब एक समय से शुरू हुआ वो भी हमें पता है और अभी कंटिन्यू चल रहा है वो भी हमें पता है। तो I have been studying since morning या सिंस फोर क्यों लगाते वो भी मैं आगे आपको बताऊंगी। तो मैं सुबह से पढ़ रहा हूँ, I have been studying since morning. मैं पिछले 5 सालों से अंग्रेजी बोल रहा हूँ, मतलब मैं पास्ट में 5 साल पहले से english बोल रही हूँ, अभी भी मैं english बोल ही रही हूँ। I have been speaking English for the last 5 years. तो आपने क्या समझा, परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में कैसे सेंटेंसेस आते हैं, जो कब से शुरू हुआ ये भी आपको पता रहता है और वो काम अभी कंटिन्यू चल रहा है ये भी आपको पता रहता है। अब मैं आपको एक बार और अच्छे से क्लियर कर दूं, प्रेजेंट इंडेफिनिट में वैसे सेंटेंस आते हैं जिनका समय निर्धारित नहीं होता है। कॉन्टिन्यूअस में ऐसे सेंटेंसेस आते हैं जो कब से शुरू हुआ कब तक खत्म होगा ये तो पता नहीं होता है, लेकिन कोई काम अभी जारी है, कंटिन्यू चल रहा है, ये हमें पता रहता है।
Perfect tense में वे सेंटेंस आते हैं जो काम पूरा हो चुका रहता है। मैं पढ़ चुका हूँ, मैं गाना गा चुका हूँ, मैं पढ़ा चुका हूँ, मतलब वो काम खत्म हो चुका है। ऐसे सेंटेंस परफेक्ट टेंस में आते हैं। और परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस की बात करें तो परफेक्ट और कॉन्टिन्यूअस दोनों मिला के ही परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस बनता है, यानी कि काम कब से शुरू हुआ, शुरू से शुरू हुआ और अभी तक चल रहा है। मतलब मैं आपको 2 घंटे से पढ़ा रही हूँ, 2 घंटे पहले मैंने पढ़ाना शुरू किया और अभी तक पढ़ाना मेरा कंटिन्यू चल रहा है। तो और भी हम एग्जाम्पल के थ्रू इसे बहुत अच्छे से गहराई से जानने वाले हैं। तो यहाँ पर आपने 4 टाइप्स को बहुत बारीकी से समझ लिया। अब देखिए यहाँ पे प्रेजेंट टेंस, पास्ट टेंस और फ्यूचर टेंस को हम ये 4 टाइप्स में डिवाइड करेंगे। जैसे प्रेजेंट का इंडेफिनिट, प्रेजेंट का कॉन्टिन्यूअस, प्रेजेंट का परफेक्ट, प्रेजेंट का परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस। उसी तरह से पास्ट का इंडेफिनिट, पास्ट का कॉन्टिन्यूअस, पास्ट का परफेक्ट, पास्ट का परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस। उसी तरह से फ्यूचर का इंडेफिनिट, फ्यूचर का कॉन्टिन्यूअस, फ्यूचर का परफेक्ट, फ्यूचर का परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस। मतलब हमें टोटल कितने tenses सीखना है? 4 3 12। हमें यहाँ पर 12 tenses को सीखना है। अब 12 tenses को सीखना है तो आपको लग रहा होगा कितना मुश्किल है, 12 tenses को सीखना है। तो गाइस कुछ मुश्किल नहीं है, बस आप ये 4 टाइप्स को जान गए तो बाकी आप सब आसान लगेगा आपको। तो सबसे पहले हम सीखने वाले प्रेजेंट का इंडेफिनिट, पास्ट का इंडेफिनिट और फ्यूचर का इंडेफिनिट। पहले हम इंडेफिनिट को सीख लेते हैं, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। तो ये 12 भाग को समझने से पहले हम ये समझ लेते हैं जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसके बिना टेंस हम बना नहीं सकते हैं। सबसे पहले आप ये जान लें सब्जेक्ट क्या होता है। सब्जेक्ट जैसे Ram, Geeta, Sita, he, she, it, जब सब्जेक्ट लगाते हैं ना किसी व्यक्ति को दर्शाने के लिए कि राम गाना गा रहा है, वह क्रिकेट खेल रहा है, तुम पढ़ा रहे हो, तो ये हम किसी व्यक्ति के बारे में बता रहे हैं ना, तो वो हमारा सब्जेक्ट हो जाता है। ऑब्जेक्ट क्या होता है? ऑब्जेक्ट कोई वस्तु होता है, जैसे वस्तु हो गया, सामान हो गया, जो भी आप कह लो, सेंटेंस के थ्रू आपको अच्छे से समझ में आएगा। और सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है हमारा वर्ब। अगर हम ये जान गए ना, सारा खेल टेंस में सारा खेल वर्ब का ही है। वर्ब आपको याद होना तो आप आसानी से बना सकते हैं। अगर आप वर्ब नहीं जानते तो मैंने वर्ब को समझने का बहुत ही आसान ट्रिक मैंने आपको बताया है, आप चाहें तो वो मेरी वर्ब वाली वीडियो देख सकते हैं। अगर आप वो वीडियो देख लेंगे ना, आपको रटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस थोड़े कॉन्सेप्ट को आपको समझना है और वर्ब को आसानी से दिमाग में घुसा लेना है। तो वर्ब का मतलब होता है क्रिया या फिर काम, जो भी बोलो। जैसे मैं क्रिकेट खेल रहा हूँ, मैं क्या कर रहा हूँ, खेल रहा हूँ ना, तो खेलने का काम कर रहा हूँ, तो वह खेलना ही हमारा वर्ब हो गया। तो चलिए धीरे धीरे हम वो भी समझेंगे, पहले आगे बढ़ते हैं। तो आपने ये समझ लिया कि कौन क्या है, सब्जेक्ट मतलब व्यक्ति जो रहता है, ऑब्जेक्ट मतलब जो वस्तु रहता है, और वर्ब यानी कि क्रिया। सबसे पहले हम प्रेजेंट इंडेफिनिट को समझेंगे। प्रेजेंट इंडेफिनिट में हम अफर्मेटिव सेंटेंस यानी कि सकारात्मक वाक्य, नेगेटिव सेंटेंस यानी कि नकारात्मक वाक्य, इंटेरोगेटिव सेंटेंस यानी कि प्रश्नवाचक वाक्य, और कुछ इंपॉर्टेंस रूल, महत्वपूर्ण नियम को भी हम याद करेंगे। तो चलिए एग्जाम्पल्स को बनाते हैं अब। तो हमारा फर्स्ट एग्जाम्पल है, मैं किताबें पढ़ता हूँ। क्या मैंने बोला? मैं किताबें पढ़ता हूँ। अब मैं प्रेजेंट इंडेफिनिट की पहचान आपको बहुत ही बारीकी से करवा दूँ, अगर आप वो ध्यान से सुन लेना तो आप आसानी से प्रेजेंट इंडेफिनिट के सारे सेंटेंसेस को समझ जाएंगे। जिसके लास्ट में ता है, ती है, ते हूँ, ता हूँ जो रहता है ना, मैं रहता हूँ, ता हूँ, मैं खेलता हूँ, ता हूँ, मैं पढ़ाती हूँ, ती हूँ, लास्ट में जो आ रहा है ना वो हमारा प्रेजेंट इंडेफिनिट में है। तो जिसके लास्ट में ता हूँ, ते है, ती है, ती हूँ जो आता है वो हमारा सारा सेंटेंस क्या होता है, प्रेजेंट इंडेफिनिट का है। तो मैं यहाँ क्या बोल रही हूँ, मैं किताबें पढ़ता हूँ, ता हूँ, मैं किताबें पढ़ता हूँ। तो ये है प्रेजेंट इंडेफिनिट। इसे हम कैसे बनाएंगे, I read books. इसका स्ट्रक्चर क्या है, सबसे पहले आपको सब्जेक्ट लगाना होता है, उसके बाद आपको वर्ब लगाना होता है, उसके बाद आपको ऑब्जेक्ट लगाना होता है। तो हम लोगों ने सबसे पहले सब्जेक्ट लगा दिया आई, उसके बाद वर्ब। वर्ब आप ये हमेशा रूल याद कर ले कि जो आप प्रेजेंट इंडेफिनिट में कोई भी सेंटेंस बना लीजिए, प्रेजेंट इंडेफिनिट का कोई भी सेंटेंस बना लीजिए, आपको वर्ब का फर्स्ट फॉर्म ही लगाना है। नेगेटिव, इंट्रोगेटिव या फिर अफर्मेटिव सेंटेंस, कैसे भी सेंटेंस हो, प्रेजेंट इंडेफिनिट में आपको वर्ब का फर्स्ट फॉर्म ही लगाना है। तो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म हम लोगों ने लगा दिया, उसके बाद हमारा किताबें के लिए बुक्स जो हमारा ऑब्जेक्ट है, I read books. उसी तरह से मैं किताबें नहीं पढ़ता हूँ, नेगेटिव सेंटेंस, नहीं पढ़ता हूँ, सबसे पहले आपको सब्जेक्ट लगाना है और नहीं पढ़ता हूँ उसके लिए do not लगाना है। अब ये do not कहाँ से आ गया, ये भी मैं आपको बताऊंगी। Do not एक तरह से हेल्पिंग वर्ब है। हेल्पिंग वर्ब के बारे में भी मैं आपको बोली हूँ कि मैं इंपॉर्टेंस रूल भी आपको बताऊंगी जो आपको याद करने होंगे, मैं ये आगे आपको बताने वाली हूँ। तो I do not read books, मैं किताबें नहीं पढ़ता हूँ। अगर इंट्रोगेटिव इस सेंटेंस को बनाए, क्या मैं किताब पढ़ता हूँ, do I read books, यहाँ हम लोगों ने डू का यूज़ पहले कर दिया तो बहुत उल्टा फुल्टा सेंटेंस बन गया ना। इसमें हम लोगों ने do not का कहीं भी यूज़ नहीं किया, यहाँ do not का यूज़ कर दिया, यहाँ आगे में हम लोगों ने डू का यूज़ कर दिया। कैसे हुआ, क्यों हुआ? यहाँ हम लोगों ने क्या देखा था, मैं किताबें पढ़ता हूँ, I read books. अगर आपको बोलना हो वह किताब पढ़ता है, यानी कि जब आप ही, she, it या फिर किसी के नाम की बात करें तो आप वर्ब में एस और ES जोड़ देते हैं।
ये हमारा थर्ड पर्सन सिंगुलर होता है, he she it third person singular होता है। तो जब भी आप बोले वह किताबें पढ़ता है, वह यानी कि ही हमारा थर्ड पर्सन सिंगुलर हो गया, तो यहाँ पे सिर्फ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म नहीं लगाएंगे, वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में एस नहीं तो ES जुड़ता है। रीड में एस हम लोगों ने लगा दिया, रीड्स हो गया, ही रीड्स बुक, वह किताबें पढ़ता है। अगर रहता तुम किताबें पढ़ते हो, you read book, read में एस नहीं लगाते, you read books. अगर बोलते राम किताबें पढ़ता है, Ram reads book. Affirmative sentence ऐसे बनाए तो नेगेटिव सेंटेंस वह किताबें नहीं पढ़ता है, he does not read books. यहाँ पे हम लोगों ने do not का यूज किया था ना। हम जब थर्ड पर्सन सिंगुलर की बात करेंगे तो हम do not नहीं डज not का यूज करेंगे। तो ही हमारा थर्ड पर्सन सिंगुलर है, इसीलिए हम लोगों ने डज not का यूज किया है। क्या वह किताबें पढ़ता है, डज he read book. अब डज का यहाँ पर पहले यूज किया क्योंकि हम लोगों ने अभी देखा ही थर्ड पर्सन सिंगुलर रहेगा तो डज का यूज करेंगे। जब आपके सेंटेंस में क्या, कब, कहाँ, कैसे, क्यों, तो आपको वहां पर हेल्पिंग वर्ब do या डज का यूज करना है प्रेजेंट इंडेफिनिट में। अब चलिए कुछ रूल याद कर लेते हैं। तो रूल नंबर 1 है, कभी भी कोई वाक्य में हु से प्रारंभ होता है तो उसके साथ डू या डज का प्रयोग नहीं होता। यानी कि जब आपके सेंटेंस who से स्टार्ट होगा ना, हु यानी कि कौन, हु से स्टार्ट होगा तो उसमें do does का यूज नहीं होगा। जैसे who goes to school, कौन स्कूल जाता है, यहाँ पे हम लोगों ने हु के बाद गोज लगा दिया, डू और डज का यूज नहीं होता है। Who makes a noise, कौन शोर करता है। नियम नंबर 2, कभी भी कोई वाक्य डू और डज हेल्पिंग वर्ब के रूप में यूज होता है तो मेन वर्ब में एस और ईएस हटा दिया जाता है। जैसे डज he read books, यहाँ पे हम लोग का क्या है, थर्ड पर्सन सिंगुलर है ना, तो यहाँ पे हम लोगों ने एस लगाया। मैंने आपको क्या बताया, थर्ड पर्सन सिंगुलर रहता है तो उसमें एस और ईएस जुड़ जाता है, तो क्या यहाँ पे हम लोगों ने एस और ईएस लगाया? नहीं ना लगाया। क्यों? क्योंकि अगर डू और डज हमारा हेल्पिंग वर्ब के रूप में यूज होता है ना, देखिए पहले हम लोगों ने यूज कर दिया डज, तो हमारा मेन वर्ब के साथ एस और ईएस नहीं लगता है। ये रूल आपको याद रखना है, तो आप प्रेजेंट के किसी भी वाक्य को बना सकते हैं। तो ये हम लोगों ने सीख लिया प्रेजेंट इंडेफिनिट को, इसी के साथ प्रेजेंट इंडेफिनिट हो गया खत्म। अगर आपको नहीं समझ में आया तो आप दोबारा इस वीडियो को देखिए, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद 100% आपके टेंस में जो भी डाउट है वो क्लियर हो जाएगी। अगर आप वीडियो को देख रहे हैं तो आपको ज़रूरी है कि उसकी प्रैक्टिस करें। आप डे टू डे कॉन्वर्सेशन करते हैं ना किसी से, उसमें टेंस का यूज़ करें, इसका अप्लाई करें, तो उसका यूज़ करें। तो चलिए अब देखते हैं पास्ट इंडेफिनिट को। पास्ट इंडेफिनिट में भी हम अफर्मेटिव सेंटेंस यानी कि सकारात्मक वाक्य, नेगेटिव सेंटेंस यानी कि नकारात्मक वाक्य, इंटेरोगेटिव सेंटेंस यानी कि प्रश्नवाचक वाक्य, कुछ इंपॉर्टेंस रूल्स यानी कि महत्वपूर्ण नियम भी हम सीखने वाले हैं। तो सबसे पहले हमारा नियम आप ध्यान दें, सकारात्मक वाक्य में वर्ब का सेकेंड फॉर्म लगेगा। क्या वर्ब का फर्स्ट फॉर्म इसमें नहीं लगेगा, क्या लगेगा? वर्ब का सेकेंड फॉर्म लगेगा। सकारात्मक वाक्य अफर्मेटिव जब सेंटेंस आप बनाइएगा तो उसमें आपको वर्ब का सेकेंड फॉर्म लगाना है। जैसे तुम हिंदी बोलते थे, तुमने हिंदी बोली, दोनों सेंटेंस एक ही है। जब आपके सेंटेंस में ता थे, ता थी ऐसे आएगा ना, तो वो हो जाएगा पास्ट इंडेफिनिट के सेंटेंस। तुम हिंदी बोलते थे, ते थे, या फिर तुमने हिंदी बोली, पास्ट में तुमने हिंदी बोली, तो बोलेंगे you spoke Hindi. Speak हम लोग का क्या होता है? वर्ब का फर्स्ट फॉर्म होता है, लेकिन हम लोग को अफर्मेटिव सेंटेंस में क्या लगाना है? पास्ट इंडेफिनिट में वर्ब का सेकेंड फॉर्म लगाना है, इसलिए हम लोगों ने you spoke Hindi, तुम हिंदी बोलते थे। सेकेंड नंबर रूल है हमारा, नकारात्मक वाक्य में सब्जेक्ट के साथ did not जुड़ता है। हम लोगों ने प्रेजेंट इंडेफिनिट में क्या किया था? नकारात्मक वाक्य के साथ डू या फिर डज not का यूज किया था, लेकिन पास्ट इंडेफिनिट में नकारात्मक वाक्य यानी कि नेगेटिव वाक्य में सब्जेक्ट के साथ did not, चाहे जो भी सब्जेक्ट हो, जो भी सब्जेक्ट हो, सबके साथ आपको did not का ही यूज करना है। तुम हिंदी नहीं बोलते थे, you did not speak Hindi. You हमारा हो गया सब्जेक्ट, did हो गया हमारा हेल्पिंग वर्ब, स्पीक यानी कि वर्ब हो गया, और हिंदी हमारा ऑब्जेक्ट हो गया। तो ये हम लोगों ने समझ लिया क्या है ये। तो नकारात्मक वाक्य में हमेशा did not का यूज होता है, ये आपको याद रखनी है। थर्ड नंबर नियम है, प्रश्नवाचक वाक्यों में did subject के पहले आता है। जब आप किसी से क्वेश्चन कीजिएगा पास्ट में कि क्या तुम हिंदी बोलते थे, ऐसे सेंटेंस आप बोलिएगा ना, क्या तुम हिंदी बोलते थे, तो ये हमारा क्या हो गया, पास्ट इंडेफिनिट का सेंटेंस हो गया। तो इसमें हम डिड का यूज सब्जेक्ट से पहले करेंगे। हमारा सब्जेक्ट you है ना, यू से पहले हम लोगों ने डिड का यूज किया, यानी कि हम पहले डिड का यूज करेंगे। Did you speak Hindi, did you speak Hindi, यहाँ वर्ब का सेकेंड फॉर्म नहीं लगेगा, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगेगा। Did you speak Hindi, क्या तुम हिंदी बोलते थे। तो यहाँ पे हम लोगों ने नियम भी सीख लिया। क्या क्या नियम आपको याद रखना है जब आप affirmative sentence, only affirmative sentence, past के इंडेफिनिट का ओनली अफर्मेटिव सेंटेंस में आप वर्ब का सेकेंड फॉर्म लगाएंगे। नकारात्मक वाक्य यानी कि नेगेटिव सेंटेंस में आप सब्जेक्ट के साथ did not जुड़ता है, सब्जेक्ट के जस्ट बाद आप did not का यूज करते हैं। प्रश्नवाचक वाक्य में डिड का यूज सब्जेक्ट के पहले ही हो जाता है। अब रूल नंबर 4 है, हु से शुरू होने वाले वाक्यों में डिड का प्रयोग नहीं करते हैं। जैसे स्कूल कौन गया, कौन कौन यानी कि हु, तो हम बोलेंगे who went to school.
Who went to school, यहाँ पे हम लोगों ने डिड का यूज़ किया नहीं, क्योंकि हमारा जो सवाल था वो हु से स्टार्ट हुआ। किसी सवाल कर रहे और कौन बोल रहा है ना, तो उसमें आप डिड का यूज़ नहीं करेंगे। Who went to school आप बोलेंगे स्कूल कौन गया। तो इसी के साथ हम लोगों ने पास्ट इंडेफिनेट के चारों रूल को देख लिया। ये चारों रूल आपको याद रखने हैं, तो बाकी सारे हो जाएंगे पास्ट इंडेफिनेट क्लियर। अब फ्यूचर इंडेफिनेट की बात करते हैं। फ्यूचर इंडेफिनेट में भी हम सीखेंगे अफर्मेटिव सेंटेंसेस यानी कि सकारात्मक वाक्य, नेगेटिव सेंटेंस यानी कि नकारात्मक वाक्य, इंट्रोगेटिव सेंटेंस यानी कि प्रश्नवाचक वाक्य, और कुछ इंपॉर्टेंट रूल्स यानी कि महत्वपूर्ण नियम भी सीखने वाले हैं। पहला नियम है हमारा, भविष्य में होने वाले काम को बताया जाता है। फ्यूचर इंडेफिनेट में वैसे सेंटेंसेस आते हैं जो भविष्य के लिए बोली जाती है, जैसे वह वहां जाएगा, तुम यह खाओगे, तुम पढ़ोगे। तो जिसके लास्ट में गा गे गी आता है ना, तो वो हमारा फ्यूचर होता है, फ्यूचर इंडेफिनेट। क्या? जिसके लास्ट में गा गे गी आता है वो हमारा फ्यूचर इंडेफिनिट होता है। जैसे पहला रूल है, इसमें किसी भी सब्जेक्ट के साथ विल का प्रयोग होता है। पहले हम सेल का भी यूज़ करते थे फ्यूचर के लिए, लेकिन अब ग्रामर में सेल का यूज़ नहीं होता है, सिर्फ और सिर्फ विल का यूज़ होता है। तो आप सभी सब्जेक्ट के साथ विल का यूज़ कीजिएगा। आप हिंदी बोलेंगे, आप हिंदी बोलेंगे, गा गे गी आ रहा है ना, तो हम बोलेंगे you will speak Hindi. यहाँ पर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म ही आपको लगाना है। यू के बाद आपको क्या लगाना है, हेल्पिंग वर्ब will, उसके बाद वर्ब आपको लगाना है एंड the last object लगाना है आपको। तो ये हो गया you will speak Hindi, आप हिंदी बोलेंगे। तो हमारा दूसरा नियम है, इसमें विल के बाद नॉट का प्रयोग होता है। नेगेटिव सेंटेंस में आप हिंदी नहीं बोलेंगे, नेगेटिव सेंटेंस है तो बोलेंगे you will not speak Hindi. Will के जस्ट बाद आपको नॉट का यूज करना है, उसके बाद वर्ब का यूज करना है। You will not speak Hindi, आप हिंदी नहीं बोलेंगे। थर्ड नंबर हमारा रूल है, इंटरोगेटिव सेंटेंस में सब्जेक्ट के पहले विल का प्रयोग किया जाता है। इंट्रोगेटिव सेंटेंस आप जब बनाइएगा फ्यूचर के इनडेफिनेट का, तो उसमें विल का यूज आप सब्जेक्ट के पहले करेंगे। क्या तुम हिंदी बोलोगे? Will you speak Hindi, will you speak Hindi, क्या तुम हिंदी बोलोगे? तो ये तो बहुत आसान हो गया। हम लोगों ने प्रेजेंट सीखा तो पास्ट और फ्यूचर भी आसानी से समझ में आ गया। तो यही तो कमाल है टेंस का कि आप एक सीखेंगे तो सारा अपने आप समझ में आ जाएगा। तो इसी के साथ हम लोगों ने क्या सीखा, टेंस की बेसिक जो नॉलेज हमें बहुत ज़रूरी होती है वो नॉलेज हम लोगों ने जान लिया कि कितने पार्ट्स होते हैं, उसे कैसे डिवाइड करते हैं, किसका मतलब क्या होता है, ये हम लोगों ने जान लिया।
और क्या जाना प्रेजेंट इंडेफिनिट, पास्ट इंडेफिनिट और फ्यूचर इंडेफिनिट होता क्या है, इसमें कैसे सेंटेंसेस आते हैं, उसे कैसे बनाया जाता है, कौन कौन से रूल होते हैं जो हमें याद रखने होते हैं। सारे रूल मैंने बताया, सारे रूल आपको समझ में आ गया होगा। इसी के साथ हम लोगों ने 3 tenses को सीख लिया है और बाकी कुछ सेंटेंसेस है और कुछ बाकी जो टेंस है वो हम basic to English grammar series के डे 2 में करने वाले हैं। तो वेट कीजिएगा डे 2 के लिए और बाकी जो tenses हैं उसे भी आराम से सीख लीजिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट में ज़रूर बताएं कि वीडियो कैसी लगी। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर क्लिक करें ताकि मैं जब डे 2 वाली वीडियो लेकर आऊँ आप तक नोटिफिकेशन मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप लर्निंग।